नमस्कार, मैं Danishanzar और आप देख रहे हैं पीआरबी। हमारे साथ बातचीत करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील भानु प्रताप जी मौजूद है। जिस तरीके से एक टीवी debate में Nupur Sharma के द्वारा prophet muhammad साहब के ऊपर विवादित बयान देने के बाद देश भर में जो स्थिति जो है भयानक कहीं ना कहीं हो गई, दंगे का माहौल पूरी तरीके से देखने को मिला। तमाम जगह जो है प्रोटेस्ट चल रहा है। जुमे की नमाज के बाद ही प्रोटेस्ट देखा गया कि Nupur Sharma को है कुछ लोग कह रहे हैं कि इन्हें गिरफ्तार करना चाहिए, उम्र कैद करना चाहिए, और वहीं जो लोग जो है फांसी तक की सजा की मांग कर रहे हैं। Nupur Sharma की गिरफ्तारी को लेकर पूरे देश में प्रदर्शन जारी है, लेकिन अब तक जो है Nupur Sharma की गिरफ्तारी नहीं हुई है। उसकी जगह जो है 230 लोग जो उत्तर प्रदेश में वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं। तो इनसे बातचीत करेंगे, कानून के जानकार हैं भानु प्रताप जी, इनसे बात। रांची से भी सर खबर आ रही है कि दो लोग जो है वो पुलिस के गोली से दो लोग की मौत हो गई, एक का नाम मुदस्सिर है, दूसरा जो है अभी नाम सामने नहीं आया। क्या कहेंगे सर, एक बयान से देश में ये हाल हो गया है?
मैं समझता हूं अगर कानून ईमानदारी से और सही तरीके से काम करता, या और भी इससे आगे मैं करूं कि अगर माननीय प्रधानमंत्री इस चीज़ को देखकर, इसकी गंभीरता को समझते हुए पहले ही अगर सही कदम उठाते तो ये सारी स्थिति आज नहीं होती। लेकिन उनकी तरफ से कोई प्रयास नहीं हुआ और कानून की तरफ से भी निष्पक्ष रूप से कोई कार्रवाई नहीं हुई, जिसका नतीजा सामने है। पर मैं यहाँ, आ, सबसे पहले तो जो वो दो साथी इस सारे उसमें मारे गए हैं, मेरी संवेदना उनके प्रति है और मैं बाकी सभी साथियों से जो भी प्रदर्शन कर रहे हैं उन सबसे एक निवेदन करूंगा, मैं विनम्र निवेदन करूंगा, देखिए प्रदर्शन कीजिए लेकिन लोकतांत्रिक तरीके से, प्रजातांत्रिक तरीके से, संवैधानिक सीमाओं के अंदर रहकर।
गिरफ्तार सर Nupur Sharma की अब तक नहीं हुई है, क्या लग रहा है पीछे कोई शय है, कोई बड़ा हाथ है?
नहीं, इसमें देखिए कहने की बात नहीं है, तो बार-बार इसको बताया जाए इसका कोई अर्थ नहीं है। ये तो सच है कि अगर सरकार का हाथ नहीं होता, सरकार का संरक्षण नहीं होता तो अब तक गिरफ्तारी कब की होगी होती, क्योंकि सरकार का संरक्षण है, शासन प्रशासन निष्पक्ष नहीं है, इसीलिए ये सब कुछ हो रहा है। और मैं समझता हूं जो भी कानून को लागू करने वाले लोग हैं उन लोगों को बहुत निष्पक्ष तरीके से कानून को लागू करना चाहिए। कोई भी व्यक्ति हो, अगर उसने कानून के विरोध में काम किया है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन निष्पक्ष तरीके से। ऐसा नहीं कि जिसको आप चाहें उसे तो उठा के जेल में बंद कर दें और जिसको आप चाहें उसे खुला छूट दे दें, आराम से रहे भाई, मस्ती से रहे।
तो प्रधानमंत्री की चुप्पी पे क्या कहेंगे? चुप्पी
नहीं, प्रधानमंत्री जी की चुप्पी इस बात का संकेत है कि ये सब लोग जो सारे काम कर रहे हैं इसकी जानकारी बाकायदा प्रधानमंत्री को है।
बाकायदा मोदी सरकार का संरक्षण उन लोगों को है, तभी ना वो गिरफ्तार नहीं हो रहे ना। अगर दुनिया भर में इतना शोर मचने के बाद एफआईआर होती है, और वो भी एक की जगह बयान बत्तीस लोगों के खिलाफ एफआईआर होती है दिल्ली में जो हुई है परसों, और उस सब के बावजूद भी अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं है। और दूसरी तरफ जो लोग विरोध कर रहे हैं उनकी धड़ाधड़ गिरफ्तारी हो रही है, तो इसे क्या कहा जाएगा? मैं चाह मैं मानता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री अगर इस बात को, इसकी गंभीरता को समझते तो ये स्थिति ही नहीं आती, ये नौबत ही नहीं आती। ये सारे के सारे लोग एक एक करके, एक एक करके, कभी कोई है, कभी कोई है, कभी कोई है, चाहे वो Nupur Sharma हो, चाहे naveen jindal हो, चाहे साक्षी महाराज हो, चाहे ये हो, चाहे वो हो, एक तो नहीं है ना, कितने ही लोग हैं। और अब तो बीजेपी ने भी लिस्ट जारी की है अड़तीस लोगों की, और यह भी बताया गया कि पिछले आठ साल में उन लोगों ने आठ हजार बार ऐसे स्टेटमेंट दिए, ऐसे बयान दिए हैं जो एक धर्म विशेष के प्रति घृणा फैलाते हैं, नफरत फैलाते हैं। सो इतनी बड़ी चीज आठ साल से लगातार हो रही है, अब प्रधानमंत्री एक बार भी बोले नहीं, एक बार भी, हर बात पे उनकी चुप्पी है, तब आप क्या कहेंगे? और मैं ये भी मानता हूं कि प्रधानमंत्री बोलेंगे कैसे, जब प्रधानमंत्री एक धर्म विशेष के लोगों को कपड़ों से पहचानने की बात बोलते हैं, भाषा बोलते हैं, तो प्रधानमंत्री बोलेंगे कैसे? स्वाभाविक है कि उनका पूरा संरक्षण मिला हुआ इन लोगों को।
ठीक ठीक है सर, कानून के तो जानकार हैं, किस तरह की कार्रवाई बनती है अगर Nupur Sharma की बात करें तो?
नहीं, देखिए, जिस तरह से देश को संकट में डाला है या देश का अपमान जिस तरह से पूरी दुनिया में, नहीं बिल्कुल देश संकट में है, इस तरह की बातें अब अगर आप देख रहे हैं कि पूरे देश का माहौल क्या है, इसमें कहीं भी कुछ भी अगर हो गया, भाई जब इतने प्रदर्शन होने लगे हैं और अभी आप ही बता रहे हैं कि रांची से खबर है कि दो लोगों की इसमें मौत हो गई है पुलिस की गोली से, तो ये स्थिति जो है ये धीरे धीरे अब जैसे बढ़ रही है और देश में आपस में अगर इस तरह का दंगा हो गया, फैल गया, तो क्या ये देश संकट में नहीं है?
देश कहां से संकट में आ गया?
क्या ये राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा नहीं है? दुनिया भर में जिस तरह का अपमान भारत का हो रहा है और जिस तरह से अरब देशों ने कड़ी प्रतिक्रिया जाहिर की है, जिस तरह से एक छोटा सा देश कतर वो कह रहा है कि भारत माफी मांगे, जिस तरह से वहां पर खाड़ी देशों में भारतीय व्यापारियों के सामान का, भारतीय सामान का जो बहिष्कार हो रहा है, चाहे कोई व्यक्तिगत रूप से कर रहा है, सरकारी स्तर पर हो ना हो, संस्थानिक रूप से हो ना हो, चाहे कोई व्यक्ति ही उसे कर रहा हो।
वहां के संसद का तो बयान आया है कि बायकॉट करना है,
अब, अब, अब अगर आप ये कह रहे हैं, मुझे तो जानकारी नहीं है, पर जो आप कह रहे हैं कि संसद का बयान
तो इससे कोई फर्क पड़ेगा? भारत जो खुद आत्मनिर्भर की बात करता है, इससे फर्क पड़ेगा भारत को?
नहीं, इसमें आत्मनिर्भरता की बात नहीं है, ये तो देश के मान सम्मान की हमारी जो है उन नीतियों पर निर्भर करता है। जिन खाड़ी देशों से हमारे इतने बड़े संबंध रहे हैं हमेशा से, चाहे दुनिया में कैसी स्थिति रही हो, लेकिन खाड़ी देश हमेशा हमारे साथ में रहे हैं। हमेशा हमारा, हमारे देश के जो लोग हैं आज की तारीख में बहुत बड़ी संख्या में तकरीबन डेढ़ करोड़ लोग इन खाड़ी देशों में रहते हैं, चाहे वो सऊदी अरब हो, चाहे कुवैत हो, चाहे वो कतर हो, ओमान हो, बहरीन हो, जो भी हैं, यूएई हो, इतनी बड़ी संख्या में हमारे लोग रहते हैं। उनमें लगभग नब्बे लाख के लगभग तो केवल वही हैं जो मजदूर हैं, वहां काम करते हैं। और इसके अलावा वहां स्टूडेंट्स हैं जो शिक्षा के लिए जाते हैं कि यूएई बहुत बड़ा सेंटर बन रहा है धीरे धीरे एजुकेशन के मामले में, सो वो जाते हैं, लोग वहां रह रहे हैं। यहां से जो आठ लाख लोग पिछले आठ साल में गए हैं अरबपति भारत को छोड़कर, उनमें बहुत से लोग उन उन जगह पर रह रहे हैं। तो उन लोगों का जीवन, उन लोगों का व्यापार, उन लोगों की नौकरी, उन लोगों का रोजगार, जब वो वहां पर रिएक्शन हो रहा है तो क्या ये खतरे में नहीं है?
ठीक है सर, बार बार कहा जा रहा है कि भारत से कि माफी मांगे, वो सर ये कहाँ तक है कि भारत माफी मांगे?
अगर
एक प्रवक्ता बयान देता है
नहीं, भारत मा, भारत माफी नहीं मांगेगा। ये जो कहा है कतर का जो ये बयान है ये गलत। भारत माफी नहीं मांगेगा। भारत के माफी मांगने का अर्थ नहीं है। क्या ये गुनाह भारत ने किया है? नहीं, एक व्यक्ति ने किया है तो उस व्यक्ति के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी, आज नहीं तो कल होगी, देर सवेर जो भी होगी, सरकार को करना चाहिए। ये बात जरूर मैं मानता हूं कि सरकार को उस व्यक्ति के खिलाफ कड़ी कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए। ऐसे लोग देश के लिए खतरा हैं।
सर, समर्थन
तो एनएसए में कम से कम उनके खिलाफ यूएपीए एनएसए लगा के, जैसे आप किसी भी दूसरे पर लगा देते हो, कितने ही मुस्लिम समाज के बेगुनाह लोगों पर लगाया, दलित समाज के कितने ही बेगुनाह लोगों पर आपने यूएपीए एनएसए लगा दिया। सो ऐसे लोग जो वाकई में राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा बन चुके हैं, जिनसे पूरे देश में बवंडर मचा हुआ है, पूरी दुनिया में, सो ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये कार्रवाई हो, ठीक है।
लेकिन सर यहाँ तो समर्थन में भी लोग उतरे हुए हैं, तो फिर सरकार किसकी सुने? दो दो पक्ष उतरा हुआ है, एक समर्थन में एक विरोध में।
सरकार को हमेशा निष्पक्ष होना चाहिए, किसी की होती नहीं है। जिसने गलत किया है उसके खिलाफ कार्रवाई करे, जिसने गलत नहीं किया है, बेगुनाह है, उसको पूरी सुरक्षा मिलनी चाहिए, संरक्षण मिलना चाहिए। लेकिन यहां तो गुनाहगारों को सुरक्षा मिल रही है। सारे के सारे बीजेपी के जो लोग थे ये कर रहे थे, हिजाब की बात कर रहे थे, आप जो तीन तलाक की बात कर रहे थे, आप मस्जिदों पर भगवा फहरा रहे थे, आप आ, मस्जिदों के सामने से निकलते हुए तलवार लहराते हुए जो आप सारा प्रदर्शन कर रहे थे, उनको गाली दे रहे थे, वो मुसलमानों का कत्लेआम करने की बात कर रहे थे, नरसंहार करने की बात कर रहे थे। लेकिन अब तो आपने सारी सीमाएं पार कर दी, आप तो मोहम्मद साहब तक।
तो उस टाइम तो सर विदेश भी नहीं आया था, खाड़ी देश भी मौन था, कहाँ कुछ बयान दिया।
बट भाई वो तब तक ये बात थी ना कि जब तक ये भारत की सीमा में ही है। लेकिन आप मोहम्मद साहब के विषय में कहोगे तो दुनिया में जो जितने भी मुस्लिम देश हैं, अरबों की संख्या में जो इस्लाम को मानने वाले लोग हैं, वो सारे के सारे जब उनको भी आप नहीं छोड़ोगे तब आप क्या करोगे? तो ये जो चीजें हैं ना, इनको समझने की जरूरत है।
भावना आहत हुई है कुल मिलाकर।
भावना निश्चित रूप से है भाई, हर एक किसी की बात देखिए कि पूरे इस्लामिक समाज के लिए, मुस्लिम समाज के लिए पैगंबर मोहम्मद साहब से तो ऊपर कोई नहीं है, उनसे बढ़ के तो कोई नहीं है ना। सो आप उनको भी इतनी अपमानजनक भाषा उनके लिए इस्तेमाल कर रहे हो। देखिए मैं आपको दिखाता हूं, अगर किसी ने नहीं सुना है तो वो सुन ले। ये फैजान मुस्तफा साहब हैं, इसको दिखाएं आप। ये फैजान मुस्तफा साहब हैं, ये वाइस चांसलर हैं नलसार यूनिवर्सिटी के, हैदराबाद के, और इनका एक चैनल है ये अपना। इसमें इन्होंने पूरी, मुझे नहीं लगता कि किसी और चीज करने की जरूरत है, फैजान मुस्तफा ये पूरा जो इसका वो है legal awareness web series, Faizan Mustafa's legal awareness web series, और ये वाइस चांसलर हैं, कोई आम आदमी नहीं है, कानून पढ़ाते हैं, लीगल हिस्ट्री पढ़ाते हैं उस यूनिवर्सिटी में। ये उनका चैनल है। इस चैनल पर इन्होंने पूरी ऐतिहासिक तथ्यों के साथ हर चीज बताई है, तो आपको पता लग जाएगी कि ये सच क्या है। बट कोई जानना नहीं चाहता, जो मन में आए कह देते हैं। मैं कह रहा हूं कि इसको आप देखें, आपको पता लग जाएगी, पूरा 40 मिनट का वो है।
ठीक है, तो ये हमारे साथ भानु प्रताप जी थे जो कि तमाम सवालों का यहाँ पे जो है बेबाकी से जवाब दे रहे थे। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियोस में, बने रहे हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।